हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो भी छात्र BA 3rd year में है और उसके लिए हम लेके आए हैं, जो BA 3rd year में है उनके लिए हम लेके आए हैं इको ये इकोनॉमिक्स का फर्स्ट पेपर है। इकोनॉमिक्स का फर्स्ट इसे अर्थशास्त्र कहते हैं। और अर्थशास्त्र में बात करेंगे यूनिट नंबर सेकंड की। यूनिट फर्स्ट हमने पहले अपलोड अपलोड कर रखी है। जो Mcq क्वेश्चन की बात करेंगे, Mcq क्वेश्चन जिसे हम ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन या फिर बहुविकल्प क्वेश्चन कहा जाता है, तो उन सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो सभी लोग ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करेंगे और पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे ताकि आप अच्छे नंबर से पास हो जाए। आप इन क्वेश्चनों को याद करके पिचासी परसेंट ला सकते हैं। मैं आपसे वादा करता हूँ, पीडीएफ को जरूर डाउनलोड कर लेना, फिर मत मत करना कि मैं फेल हो गया, कुछ भी हो गया। पहले बता रहा हूँ, पीडीएफ को जरूर डाउनलोड कर लेना, चाहे वो बीए का हो, B.Sc का हो, बीकॉम का हो, यूपी का किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, उत्तराखंड से हो, बिहार से हो, तो उनके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, इससे बाहर कुछ नहीं जाने वाला। तो सभी छात्रों से कहना चाहूंगा पीडीएफ को डाउनलोड कर लें। यहाँ बात करने वाले हैं, देखो गरीबी के दुष्चक्र से आशय है, आप सभी लोग बताएंगे। ऑप्शन नंबर आपके सामने देखिए, गरीबी के दुष्चक्र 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 होता है उससे क्या आशय है आपको ये बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। कम आय वाले देशों में नीची आय से नीची बचतें और नीचे वियोग, नीचे उत्पाद और फिर नीची आय का चक्र चलता रहता है। ये इसका राइट आंसर होगा, यही इसका आशय है गरीबी दुष्चक्र का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये क्वेश्चन बोला गया है गरीबी के दुष्चक्र के दुष्चक्र के की धारणा किससे किसने प्रस्तुत की थी? तो सभी को पता है ये किसने की थी। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। जो गरीबी की दुष्चक्र की जो धारणा थी वो प्रस्तुत जो की थी वो किसने की थी? तो सभी को आना चाहिए, रेगनर ने की थी। किसने की थी बेटा? रेगनर ने की थी। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ बोला गया निर्धनता के दुष्चक्र किससे संबंधित है? तो सभी लोगों का आंसर आना चाहिए, निर्धनता का जो दुष्चक्र होता है वो मांग और पूर्ति दोनों से संबंधित होता है, दोनों पक्षों में होता है। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है आर्थिक शक्तियों के उस चक्रीय समूह को जो एक दूसरे पर इस प्रकार क्रिया और प्रक्रिया करता है कि एक दूसरे एक देश निर्धनता की स्थिति में बना रहे, तो ये किसने कहा था? ये को कहा जाता है, ये फिर क्या इसको क्या बोला जाता है सिंपल भाषा में? तो आपको निर्धनता का कुचक्र का बोला जाता है। जैसे कि बात की जाए कि आर्थिक, देखिए बोला गया आर्थिक शक्तियों के उस चक्रीय समूह को जो एक दूसरे पर इस प्रकार क्रिया और प्रक्रिया करता है कि एक देश निर्धनता की स्थिति में बना रहे या फिर बना रहता है, तो इसको क्या कहते हैं? ये कहा जाता है निर्धनता का कुचक्र कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है निर्धनता के कुचक्र का संबंध होता है, तो निर्धनता के जो कुचक्र का संबंध होता है वो उत्पादकता और उसके आय से होता है। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक देश एक देश इसलिए दरिद्र है क्योंकि वह दरिद्र है, ये कथन किसका है? तो सभी का आना चाहिए, ऑप्शन नंबर सभी लोग देंगे। ये भी रेगनर का है। किसका है? रेगनर। ऑप्शन नंबर हम बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है निर्धनता के दुष्चक्र मांग और पूर्ति दोनों पक्ष में क्रियाशील होते हैं, ये कथन किसका है? तो सभी का आना चाहिए, ऑप्शन नंबर सभी का क्या आएगा सभी लोग बताएंगे। इसका भी आंसर आप लेंगे रेगनर। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है संतुलित विकास के साथ संतुलित विकास के साथ जो नियोजन का अर्थ यह है कि अर्थव्यवस्था के समस्त क्षेत्र में एक ही अनुपात में विकास करेंगे या फिर करेंगे जिसमें उपभोग और वियोग और आय समान दर से बढ़ सके। ये किसकी परिभाषा है? तो सभी का आंसर आना चाहिए अलग की परिभाषा, अलग घोष थे जो प्रोफेसर अलग घोष थे उसकी परिभाषा है। ऑप्शन नंबर ए की जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है असंतुलित विकास की, असंतुलित विकास की अवधारणा के प्रतिपादक थे। तो असंतुलित जो विकास है उसकी जो अवधारणा दी थी वो किसने दी थी? तो सभी का आंसर आना चाहिए जो हर्षमैन थे उन्होंने दी थी। ठीक है, तो हर्षमैन ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है संतुलित विकास, संतुलित विकास व्यक्तिगत उद्देश्यों के लिए निम्न बच्चे, निम्न बचतें उत्पन्न करता है। ये कथन ये क्या है? तो आप सभी का आना चाहिए ये बाहरी, ये क्या होगी, बाहरी बचतें उत्पन्न करता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है असंतुलित विकास का, विकास की विचारधारा इस मान्यता पर आधारित है कि, मान्यता पर आधारित है कि सभी लोग बताएंगे आंसर इसका क्या रहने वाला है। तो ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे, क्रियाशील क्षेत्रों द्वारा पिछड़े क्षेत्रों को विकास के लिए शक्ति देना। Option number C is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है एक अर्थव्यवस्था के कुछ चुने गए या चुने हुए क्षेत्रों में निवेश किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? देखिए एक अर्थव्यवस्था है और उसके चुने हुए क्षेत्र में हम निवेश कर जाते हैं तो उसको हम क्या कहेंगे? तो सभी का आना चाहिए असंतुलित, क्या कहेंगे? असंतुलित विकास कहेंगे। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यह बोला गया बहुमुखी विकास के लाभ अर्थशास्त्रों के बढ़ने के लिए दिलचस्प हो सकते हैं, परंतु अल्प विकसित देशों के लिए ये वास्तव में एक आ, कह सकते हैं निराशापूर्ण खबर है। तो ये कथन किसका है? तो सभी का आना चाहिए ऑप्शन नंबर जो भी देंगे। हाँ बिल्कुल सभी का आंसर क्या आएगा एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना इसका आंसर क्या होगा। देखते हैं कौन देता है इसका आंसर। हाँ बिल्कुल सभी लोग एक बार अपने माइंड से सोच के देखिए आंसर क्या रहने वाला है। तो आपको हो गए कुरिहारा, ऑप्शन नंबर प्रोफेसर जो कुरिहारा था उसके द्वारा बोला गया कि जो मूर्खी विकास के जो होता है <clears throat> सॉरी बहुमुखी जो विकास है उसका अर्थ के लाभ अर्थव्यवस्था के बढ़ने के लिए दिलचस्प हो सकते हैं। मतलब क्या है, जो बहुमुखी विकास है उसका, उसके जो लाभ है उसके लाभ के लिए जो अर्थव्यवस्था होती है अर्थव्यवस्था के बढ़ने के लिए दिलचस्प हो सकते हैं, परंतु अल्प विकसित देशों के वास्तव में एक क्या होगा, निराशापूर्ण खबर है। तो ये कथन किसका है? तो आप कहोगे कुरिहास का है, कुरिहारा, कुरिहारा का है। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सारी पीडीएफ आप डाउनलोड कर लेना, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, फटाफट आप पढ़ पाएंगे, वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जब आपके पास पीडीएफ होगी तो बहुत जल्दी पढ़ लेंगे, तो इसलिए छात्रों से कहना चाहूंगा पीडीएफ को जरूर डाउनलोड कर लें। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है असंतुलित विकास सिद्धांत के में दो प्रकार के निवेश माने जाते, माने गए हैं, तो कौन कौन से हैं वो आप मुझे बताना है कि असंतुलित विकास सिद्धांत में दो प्रकार के निवेश माने, माने गए हैं, वो कौन कौन से हैं, सभी का आंसर आना चाहिए। वो होता है सामाजिक, एक तो सामाजिक होता है, ये इसको याद रखिए, और दूसरा होता है ऊपरी, कह सकते हैं ऊपरी पूंजी निवेश। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे, सामाजिक और ऊपरी पूंजी निवेश, ऑप्शन नंबर ए की ओर, सॉरी डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन का भी आप आंसर देंगे। सभी लोग पीडीएफ को डाउनलोड कर लेंगे ज्यादा से ज्यादा, ठीक है।
ताकि कोई दिक्कत ना हो। यहाँ बोला रहा है रोजिस्ट्रीन रोडान जो होता है, रोडिस्ट्रीन रोडान के अनुसार जो बचत और निवेश वृद्धि की आवश्यक आवश्यक किसमें है, तो सभी की आना चाहिए मांग की पूर्ति में है। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे, मांग की वृद्धि में, ठीक है, मांग में वृद्धि, सॉरी इसमें मांग में वृद्धि होगा, मांग वृद्धि में होगा, मांग में वृद्धि है फिर मांग में वृद्धि, इस प्रकार से कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संतुलित विकास सिद्धांत में दो प्रकार के निवेश पाए जाते हैं। असंतुलित विकास में दो प्रकार के निवेश पाए जाते हैं, कौन कौन से निवेश पाए जाते हैं सभी लोग बताएंगे। असंतुलित विकास सिद्धांत में दो प्रकार के निवेश पाए जाते हैं, कौन कौन से हैं तो सभी लोग बताएंगे। सामाजिक ऊपरी पूंजी निवेश और दूसरा होता है प्रत्यक्ष उत्पादकता क्रियाएं। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोला गया है, संतुलित विकास अंत में असंतुलित योजना की आवश्यकता पर निर्भर करता है, ये कथन किसका है? तो सभी का आंसर आना चाहिए, बताइए इस क्वेश्चन का एक सभी लोग आंसर देंगे, बिल्कुल ठीक है। क्या हो जाएगा, मैंने आपको बताया था अभी प्रोफेसर कौन सा बताया था, एक जो रे कह सकते हैं पहले जो प्रोफेसर मैंने आपको बताए थे रेगनर, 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 ये भी रेगनर है, याद रखिए, ये कौन सा है, रेगनर है, ठीक है, रेगनर द्वारा किया गया था। रेगनर जिसे हम नॉर्सवे नॉक्सके कहते हैं, नॉर रेगनर नॉर्सके इनका पूरा नाम था जो हमने पहले स्टार्टिंग में बताया था। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे, ठीक है, रेगनर जो नॉर्सके थे उसके द्वारा इस प्रकार से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने किसने संतुलित विकास सिद्धांत का प्रतिपादन किया। देखिए अब तक हम असंतुलित विकास की बात कर रहे थे, अब हम संतुलित विकास की बात करेंगे। ये किसने दिया, संतुलित विकास किसने दिया था, तो सभी का आना चाहिए। ये भी किसने दिया था, रेगनर दे दिया था, मैं ऊपर आपको बता चुका हूं, रेगनर द्वारा दिया गया था संतुलित विकास, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो रेगनर नक्शे था उनके द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को देखेंगे, यहाँ करा है बड़े धक्के के सिद्धांत का प्रतिपादन प्रतिपादक थे या प्रतिपादन किसने किया, बात वही है, प्रतिपादक कौन थे सभी लोग बताएंगे। बड़े धक्के का सिद्धांत बताइए, हाँ तो सभी का आना चाहिए, रो, रोजिस्ट्रीन है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, ठीक है। बड़े जो धक्के है उसका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था, रोजिस्ट्रीन ने, रोजिस्ट्रीन ने कहा था। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़े धक्के के सिद्धांत में सामाजिक जो ऊपरी पूंजी है उसमें निम्न क्षेत्र का विकास होता है, तो किसमें होता है, सभी का आंसर आना चाहिए, बताइए। पूंजीगत क्षेत्र में, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यह बोला गया है रजिस्ट्रीन किस प्रकार का अविभाज्यता और अर्थव्यवस्था में मानते हैं, तो आप सभी का आना चाहिए, एक किसमें मानते हैं, तो सभी का आएगा उपरोक्त सभी में, मांग के संबंधित में, उत्पादन और फलन संबंधी में, या फिर वस्तु पूर्ति संबंधी। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़े धक, जो बड़े धक्के का सिद्धांत है, बड़े धक्के का सिद्धांत सामाजिक ऊपरी पूंजी की जो अविभाज्यता में निम्न घटक संतुलित हैं वो कौन कौन से हैं, तो सभी का आंसर आना चाहिए। क्या ये दो उपरोक्त दोनों हो जाएंगे, उपरोक्त दोनों शक्ति और आय, आयात और साथ ही साथ संदेश आ, संदेश वाहन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों राइट है यहाँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहाँ बोला गया है रोजिस्टिन रोडो रोडन के अनुसार निवेश में बड़े धक्के के आधार पर ही अर्थव्यवस्था को क्या कहा गया है, तो सभी का आंसर आना चाहिए मेरे हिसाब से ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। स्थिर शक्ति की जो स्थिर शक्ति के जो कह सकते हैं चुंगल होता है उसमें उससे मुक्त किया जा सकता है, इस प्रकार से ऑप्शन हो जाएगा कि उसमें जो स्थिर शक्ति होती है उसके चुंगल से मुक्त किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलें। प्रबल, यहाँ का है प्रबल प्रवास सिद्धांत किस धारणा पर आधारित था? प्रबल प्रवास सिद्धांत है वो किस धारणा पर आधारित था? तो सभी का आना चाहिए वह वस्तु पर आधारित था। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आत्म आत्मसुप्ति जो होता है, आत्मसुप्ति से बोलते हैं एक समय, एक समय क्रिया नहीं होती, क्रिया एक समय क्रिया नहीं होती बल्कि वह विचार व्यायाम के विचार, देखिए बल्कि वह व्यायाम विचार व्यायाम के विचार का अनुसरण करती है और जो समय पर या फिर जो समय चाहता है और फिर मुड़कर नहीं देखता, ये कथन किसका है? हाँ, फिर वह बिल्कुल समय चाहता है और पीछे मुड़कर नहीं देखता, ये कथन किसका है? सभी का आंसर आना चाहिए, बताइए। हाँ बिल्कुल ठीक है, प्रोफेसर लुइस द्वारा दिया गया था। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है विकास मानवीय प्रयत्नों का परिमाण है, ये कथन किसका है? सभी का आंसर आना चाहिए। हाँ, डब्ल्यू ए लुइस का है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है एक परम सत्य आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रबल प्र, प्रबल प्रयास सिद्धांत के अनुसार अल्प विकसित होते हैं, अल्प विकसित देश कौन कौन से हैं? प्रबल प्रयास प्रयास सिद्धांत के अनुसार अल्प विकसित देश कौन से हैं? सभी का आंसर आना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। दीर्घकालीन, ठीक है, स्थिरता में जकड़े रहते हैं। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है अल्प विकसित देशों के आर्थिक विकास के लिए क्रांतिक न्यू, न्यूनतम प्रयास सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? तो सभी का आंसर आना चाहिए ऑप्शन नंबर ए, जिसे लिविस्टीन कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है आय के निम्न स्तर पर किसी अर्थव्यवस्था का पास समझने के लिए न, कह सकते हैं नेल्सन ने संबंधों के कितने सेटों का प्रयोग किया? तो सभी का आंसर आना चाहिए। बताइए मुझे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? बिल्कुल तीन सेटों का प्रयोग किया, सभी का राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अल्प विकसित देशों के आर्थिक विकास के लिए निम्न स्तर संतुलन पास सिद्धांत निम्न में से किसने प्रस्तुत किया? तो सभी का आंसर आना चाहिए। ये किया था नेसन ने किया था, ऑप्शन नंबर नेल्सन ने किया था। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से जो कह सकते हैं हिंस जो हिगिंस है, हिगिंस द्वारा जो रचित पुस्तक कौन सी है, हिगिंस ने कौन सी पुस्तक लिखी थी, आपको ये बताना है। तो सभी का आंसर आना चाहिए मेरे हिसाब से। हाँ, ऑप्शन नंबर हम जाएंगे, ऑप्शन नंबर किस में जाएंगे बेटा, ए की ओर जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए इकोनो कह सकते हैं इकोनॉमिक इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स, ठीक है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स की एक पुस्तक उन्होंने रचित की थी, किसने, हिंग्स ने। तो ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। और हिंग्स के या हिंग्स का जो द्वैतवादी सिद्धांत था वो किस सिद्धांत जैसा था, वो किस सिद्धांत के जैसा था, आपको ये बताना है। तो सभी का आंसर आना चाहिए। वो साधन अनुपात और जो सम, कह सकते हैं जो समस्या सिद्धांत था उस पर आधारित था। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है प्रोफेसर जे एच बुके के बुके ने कौन सा सिद्धांत प्रतिपादन किया था? तो बुके द्वारा कौन सा सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था? तो सभी का आंसर आएगा सामाजिक द्वैतवाद का सिद्धांत। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है आर्थिक विकास की अवस्था संबंधित सिद्धांत संबंधित था किससे था? आप सभी लोग बताएंगे। जो आर्थिक विकास की जो अवस्था है उसको संबंधित सिद्धांत संबंधित किससे था? तो सभी का आंसर आना चाहिए डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टॉव से संबंधित था। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है विकास के आधार पर भारतीय अर्थव्यवस्था कौन सी श्रेणी में है? तो सभी का आंसर आना चाहिए। क्या आएगा बेटा? विकासशील की ओर है, श्रेणी में है। विकास विकास के आधार पर जो भारतीय अर्थव्यवस्था है वो विकास विकासशील के श्रेणी में है। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। विकास प्रक्रिया में प्रक्रिया के कितने निर्धक तत्व होते हैं बताइए। सभी लोगों का आंसर आना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए तीन प्रकार होते हैं विकास प्रक्रिया के, निर्धनता के तत्व तीन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है यदि मुद्रास्फीति क्रमशः बढ़ती है तो उसके हानिकारक प्रभाव अधिक प्रभावशाली हो जाते हैं, अतः अंत सॉरी बोला है अंत में आर्थिक विकास ठप हो जाता है। ये कथन किसका है? तो सभी का आंसर आना चाहिए। ये प्रोफेसर डेमिसिन का है। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। प्रोफेसर डेमिसिन ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलेंगे, इस क्वेश्चन का भी आंसर सभी लोग देंगे। परिवर्तकता बोला जा रहा है अवधि वह अवधि है जिसमें कई समाज अपने अधिकांश साधनों पर आधुनिक तकनीकों तकनीकों के परिक्षेत्र का प्रभावपूर्ण व्यवहार करता है। और ये किसका कथन है? सभी का आंसर आना चाहिए। हाँ, प्रोफेसर क्या होगा? प्रोफेसर रॉस्टॉव हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है प्राचीन शक्ति प्राचीन संस्कृति में सॉरी प्राचीन संस्कृति से संबंधित गुण जीवन और कह सकते हैं स्थिरता के लिए प्रयत्न करते हैं, जबकि पश्चात कह सकते हैं पश्चात संस्कृति के विकास विशिष्टता प्रगति और साहस के लिए प्रयत्न है। ये कथन किसका है? सभी का आंसर आएगा बिल्कुल हाँ। ये किसका है? ये हो जाएगा न्यू क्या हो जाएगा बेटा? ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। जो बोला जा रहा है न्यूक्लियर न्यूक्लियस का है, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। ठीक है, न्यूक्लियस का है, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्पादक उत्पादक जो है उत्पादक क्रियाओं का एक।
केंद्र सत्य है, सत्य द्वारा निर्देशन ही आयोजन का अर्थ है, ये परिभाषा किसकी है? तो सभी का आंसर आना चाहिए, ये परिभाषा प्रोफेसर हियक की है, professor Hayek, option number B की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोस्टॉव के अनुसार आर्थिक विकास की जो अवस्थाएं थी वो कितनी थी? तो सभी का आंसर आना चाहिए, ये पांच अवस्थाएं थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोस्टॉव के आर्थिक विकास की अंतिम चरण का नाम बताइए। तो सभी का आंसर आना चाहिए, वो अंतिम या कह सकते हैं अंतिम जो चरण था वो था अत्यधिक उपभोग की अवस्था, ऑप्शन नंबर हम जो कहेंगे सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक विकास के निम्नलिखित अवस्थाओं में, ठीक है, से किस एक का उल्लेख रोस्टॉव ने नहीं किया? तो कौन सी ऐसी अवस्था जिसका उल्लेख रोस्टॉव ने नहीं किया था? तो वो किया था एकाधिकार पूंजीवाद का अवस्था, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे बोला गया है कि सुरेश डॉक्टर, ठीक है, यहां बोला गया है तेंदुलकर, तेंदुलकर बोलेंगे, ठीक है, तेंदुलकर समिति के रिपोर्ट 2009 से 2010 के अनुसार भारत में कितने प्रतिशत जनसंख्या गरीबी रेखा के नीचे रह रही थी? तो सभी का आंसर आना चाहिए ऑप्शन नंबर 29.8%, ऑप्शन नंबर डी बात करेंगे, ठीक है। रंगाजन जो कमेटी थी उसका रिपोर्ट के अनुसार 2001 से 2012 भारत में कितने प्रतिशत जनसंख्या गरीब रेखा के नीचे रह रही थी? तो सभी का आंसर आना चाहिए 21.9%, ऑप्शन नंबर ए की बात करेंगे, ठीक है। तो रंग कह सकते हैं रंगाजन जो कमेटी थी उसकी बात की जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय ग्रामीण रो, रोजगार गारंटी अधिनियम जो था वो कब लागू किया गया था बताइए, जिसे हम नरेगा कहते हैं, नरेगा कब लागू किया गया था? तो सभी का आंसर आना चाहिए दो फरवरी, दो फरवरी 2006 में ये नरेगा लागू किया गया। नरेगा का नाम बदलकर मनरेगा कब किया गया? मनरेगा कब किया गया? तो सभी का आंसर आना चाहिए ऑप्शन नंबर हम जाएंगे बी की ओर, 2 अक्टूबर 2019, 2009 को, तीन साल बाद दो, दो अक्टूबर 2009 को ये क्या मनरेगा, नरेगा का नाम बदलकर मनरेगा कर दिया गया। तो ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। आज की वीडियो में यही देखेंगे, बाकी हम सेकंड वीडियो में देखेंगे यूनिट नंबर थ्री को, इसकी थर्ड वीडियो पार्ट पड़ेगा तब आप देख लेना। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, धन्यवाद। पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।